Good morning students. Today we'll talk about fungi general characters. Fungi यानी कि कवक। ये B S C part first का एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। Myself doctor Mrs Pratima Shrivastava, associate professor, department of botany, J D B government girls college Kota. Students, fungi की बात करें तो ये एक हेट्रोट्रॉफिक मल्टीसेल्यूलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है that plays an important role in the nutrient cycle of the ecosystem. इसमें हम एक एक शब्द को लेके चलेंगे। जब हमने शैवाल की बात की तो हमने कहा ऑटोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक का अर्थ होता है स्वपोषित, यानी कि शैवाल जो हैं इनमें क्लोरोफिल पाया जाता है और ये स्वयं का भोजन संश्लेषित कर सकते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से स्वपोषित होते हैं। इसके ठीक विपरीत जो कवक हैं वे विषमपोषी मल्टीसेल्यूलर, शैवालों में हमने बताया था कि वो यूनिसेल्यूलर भी हो सकते हैं और मल्टीसेल्यूलर भी हो सकते हैं, लेकिन फंजाई या कवक सदैव बहुकोशिकीय हैं, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, यानी कि इनमें वास्तविक केंद्रक पाया जाता है। The biology of study of fungi is called mycology. Fungi follow both sexual and asexual mode of reproduction. Sometimes they appear in symbiotic associations with plants and bacteria. ये दोनों तरह का जनन, लैंगिक व ल-, अलैंगिक जनन दर्शाते हैं, लेकिन ये सहजीविता भी दर्शाते हैं प्लांट्स के साथ और बैक्टीरिया के साथ। इसमें जो पादप काय है वह एक थैलस होती है, ये थेलोफाइट्स हैं, और कवक जो हैं इनकी जो कवक, अ, इनका जो, अ, हाइफी है, यानी कि कवक तंतु जो इसमें पाया जाता है वह है वह जाल के रूप में, यानी कि एक माइसीलियम या कवक जाल बनाता है। अब बात आती है कि फंजाई या फंगस जो शब्द है ये कहाँ से आया। बच्चों, हमने देखा कि जब हम कोई ब्रेड अगर हम थोड़ी दिन के लिए छोड़ देते हैं तो उसमें एक कुछ ग्रीनिश सा, या हम अचार में बहुत दिनों तक रखने के बाद देखते हैं कि अचार में कुछ एक सफ़ेद सी लेयर बन गई है, तो उसको कहा जाता है इसमें फफूंद लग गई है। तो what is that? That is fungus. The term fungus ये it is adopted from Latin word fungus which means mushroom. बहुत कॉमन शब्द है मशरूम, जो कि आज की तारीख में बहुत, अ, उपयोगी खाद्य पदार्थ के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। मशरूम्स का बहुत कल्चर किया जाता है। तो ये जो शब्द है माइकोलॉजी, हमने कहा ना study of fungi is mycology. Mycology आता है ग्रीक शब्द माइकिस से, which means mushroom and logos means discourse. इनके जो उदाहरण हैं फंजाई के वो हैं ईस्ट, यानी कि हम इसको खमीर कहते हैं। ये बेकर्स बेकरी में ये बहुत काम आता है ईस्ट। Then rusts, ये डिजीज़ जो कि आगे आपको इसका वर्णन बताएंगे। Smuts, mildews, moulds and mushrooms, ये सारे उदाहरण हैं फंजाई के। They reproduce by the formation of both asexual and sexual spores. जैसा हमने पहले कहा, इसमें दोनों तरह के स्पोर्स बनते हैं, एसेक्सुअल भी और सेक्सुअल भी। कुछ एग्जाम्पल्स हैं सेक्सुअल स्पोर्स के, जैसे oospores, zygospores, ascospores, basidiospores etcetera. और कुछ एग्जाम्पल्स एसेक्सुअल स्पोर्स के हैं स्पोरेंजियोफोर्स, अचल बीजाणु या एप्लानोस्पोर्स, चल बीजाणु या zoospores, conidia etcetera. Fungi conduct biosynthesis of chitin. Chitin के बारे में आपको विस्तार में बताएंगे। काइटिन जो है इसको हम फंगल सेल्यूलोज भी कहते हैं। इसके द्वारा कवक की जो सेल वॉल है वो निर्मित होती है। Some fungi contain small nuclei with repetitive DNA. कवक जो है ये नॉन मोटाइल हैं नेचर में और ये मूव नहीं कर सकते। इनकी जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, एनवेलप है, वो माइटोसिस के दौरान डिसॉल्व नहीं होती है। They show alternation of generation containing both haploid and diploid. इसमें पीढ़ी एकांतरण में दोनों अवस्थाएं देखने को मिलती हैं, अगुणित एवं द्विगुणित। अब हम बात करें जो वेजिटेटिव बॉडी है फंजाई की, ये कैसी है? तो ये एक सूक्ष्मदर्शी है, थ्रेड्स धागेनुमा संरचनाओं की बनी हुई है जिसको हाइफी कहा जाता है। ईस्ट में हाइफी नहीं बनते हैं, वो यूनिसेलुलर या एक कोशिकीय होते हैं। Fungi form a fungal network या hyphal network known as mycelium, कवक जाल कहलाता है। The physical structure of both the plant and fungi is similar, लेकिन केमिकली डिफरेंट होते हैं। जो फंगल सेल वॉल है वो काइटिन की बनी हुई है, जैसा हमने बताया फंगल सेलुलोज, इसका फॉर्मूला है C eight H thirteen O five N. The fungal cell membrane is made up of unique sterol and ergosterol. Most fungi they grow in acidic environments. यानी कि ये एसिडिक पीएच, जो पीएच सात से कम होता है उसको टॉलरेट कर सकते हैं। Fungi contain several exo enzymes जैसे कि हाइड्रोलेजेस हैं, लाइजेज हैं, ऑक्सीडोरिडक्टेज हैं, ट्रांसफरेज हैं, ये फूड के डाइजेशन में मदद करती हैं। इनका जो खाद्य पदार्थ है वो संचित होता है स्टार्च के फॉर्म में। रिजर्व फूड मटेरियल इनमें स्टार्च है। The fungi can be saprophytes. Saprophytes को हिंदी में कहते हैं मृतोपजीवी। क्योंकि ये स्वयंपोषित नहीं है तो इनके अलग-अलग भोजन को एब्जॉर्ब करने के मोड्स होते हैं। तो ये मृत, ये कहते हैं डेड एंड डिकेइंग, सड़ते हुए पदार्थों को से एनर्जी प्राप्त करते हैं। ये पैरासाइट्स या परजीवी हो सकते हैं। ये होस्ट में बीमारियां पैदा करते हैं। They attack and kill sometimes their hosts. ये सहजीवी हो सकते हैं, म्यूचुअली बेनिफिशियल। तो फंजाई और एल्गी का जो एसोसिएशन है वो देखने को मिलता है लाइकन्स में। About fifty one hundred genera and more than fifty thousand species are known. Fungi में इनकी जो स्पीशीज़ हैं और ये कॉस्मोपॉलिटन है, मतलब ये विश्वव्यापी होते हैं। They can be found in air, water, soil और प्लांट्स और एनिमल्स में। और जो वार्म और ह्यूमिड प्लेसेस होती हैं वो इनका एक ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है। अब अगर हम बात करें सेल वॉल की, फंगल सेल की, तो ये काइटिन या फंगल सेल्यूलोज की बनी हुई है, जिसका फॉर्मूला है C twenty two H fifty four N four O twenty one. Primitive fungi के केस में, आद्य फंजाई के केस में जो ट्रू सेल्यूलोज है वो विद और विदाउट काइटिन पाया जा सकता है। ऑकेजनली प्लाज्मा लेमा अपीयर होती है। ये कॉइल्ड इनग्रोथ्स के रूप में, अंतर्वृद्धि के रूप में दिखाई देती हैं, जिनको लोमाजोम्स कहते हैं, और ये सेल वॉल के नीचे देखने को मिलती हैं। The cytoplasm of fungal cells contain different organelles. जो इनका कोशिका द्रव्य है फंगल सेल्स का, इसमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी कि अंतर्द्रव्य जाल, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, गोल्जी बॉडीज और कुछ ऐसे इंक्लूजन्स जैसे कि संचित भोज्य पदार्थ, वर्णक और सीक्रेटरी ग्रैन्यूल्स, स्रावी कणिकाएं पाई जाती हैं। एट the hyphal tip, जो कवक का जो तंतु है उसके टिप पर जो साइटोप्लाज्म है, it contains Golgi vesicles known as the chitosomes which is filled with cell wall materials. Nucleus and mitochondria, they are found to connect with endoplasmic reticulum.
थैलस स्ट्रक्चर को अगर ब्रॉडली हम देखें तो दो तरह के थैलस फंजाई में देखने को मिलते हैं। एक है एक कोशिकीय थैलस और दूसरा है फिलामेंटस थैलस। जो यूनिसेलुलर थैलस है तो जो लोअर फंजाई हैं, निम्न फंजाई माने जाते हैं, जैसे काइट्रेट्स, ये स्फेरिकल होते हैं, गोलिकीय होते हैं और सिंगल सेल स्ट्रक्चर होते हैं। होलोकार्पिक फंजाई में जो थैलस है वो पूरा का पूरा रिप्रोडक्टिव यूनिट में परिवर्तित हो जाता है at the time of reproduction और फिर वो सेक्सुअल और एसेक्सुअल सेल्स बनाता है। जो वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स हैं, स्टेजेस हैं, वो थैलस में होलोकार्पिक फंजाई में नहीं देखने को मिलती हैं। Vegetative form of Plasmodiophora is made up of a naked multinucleate cell. यहाँ पे एक बात मैं मेंशन करना चाहूँगी कि जो इनके हाइफी हैं वो एसेप्टेट और सीनोसिटिक होते हैं, यानी कि पटविहीन और सीनोसाइट यानी कि संकोशिकी। बहुत सारे न्यूक्लियस या केंद्रक उसमें पाए जाते हैं, जैसा कि फाइकोमाइसिटीज में देखने को मिलता है। और ये यूनी, बाय और मल्टी न्यूक्लिएट हो सकते हैं, जैसे कि एस्कोमाइसिटीज में, बेसिडियोमाइसिटीज में और ड्यूटेरोमाइसिटीज में। जो सेप्टा हैं इनमें सिंपल प्रकार के छिद्र पाए जा सकते हैं, जैसा कि साधारणतः देखने को मिलता है, लेकिन बेसिडियोमाइसिटीज में जो सेप्टा हैं इनको ये डोलीपोर के साथ होते हैं। ये एक डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होता है। सेप्टा, इसको पोर कैप या पैरेंथोसोम भी कहते हैं। ये सेप्टल पोर्स जो हैं एक वॉल्व जैसी संरचना बनाते हैं। हम स्लाइम मोल्ड्स के एक्सेप्शन को देखें, अपवाद को देखें, तो जो प्रोटोप्लाज्म है वो एक डिस्टिंक्ट सेल वॉल से घिरा हुआ रहता है और जो मेन कंपोनेंट सेल वॉल का जैसा पहले बताया कि वो काइटिन है, लेकिन लोअर फंजाई में जैसे कि सदस्य हैं ओमाइसिटीज के, सेल वॉल सेल्यूलोज और ग्लूकन की बनी हुई होती है। जो एमीबॉइड मास है प्रोटोप्लाज्म का, उसको प्लाज्मोडियम कहा जाता है। डिप्लॉइड प्लाज्मोडियम में जो प्रोटोप्लास्ट है वो इट इज़ डिफ्रेंशिएटिंग और ये रेस्टिंग स्पोर्स बनाता है। जो फिलामेंटस फॉर्म्स ईस्ट के हैं इनमें यूनिसेलुलर थैलस है और यूनिसेलुलर होलोकार्पिक फॉर्म्स में कवक जाल अनुपस्थित होते हैं। इसमें जो हाइफी है ये कलरलेस और जो दूसरे तरह के सदस्य हैं उनमें जो हाइफी है मल्टीसेलुलर फॉर्म्स में ये कलरलेस और वैक्यूलेटेड साइटोप्लाज्म इनमें प्रेजेंट होता है और ये हाइफी जो हैं ये होमो या हेट्रोकैरियोटिक हो सकते हैं, हैप्लॉइड हो सकते हैं, डाइकैरियोटिक और डिप्लॉइड फेज इसमें हो सकता है। डिप्लॉइड फेज इसमें बहुत कम समय के लिए, इसको हम एफेमेरल या शॉर्ट लिव्ड कह सकते हैं।
जो हायर फंजाई एस्कोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज और डिटेरोमाइसिटीज के हैं वो इमोबाइल हो सकते हैं, लेकिन जो लोअर फंजाई हैं फाइकोमाइसिटीज के सदस्य, इनमें जो रिप्रोडक्टिव सेल्स हैं, जनन वाली जो कोशिकाएँ हैं जिन्हें गैमीट्स और एसेक्सुअल जूस्पोर्स कहा जाता है, ये मोटाइल होते हैं। They are uni और बाइफ्लैजिलेट। इनमें जो कशाभिकाएँ हैं वो दो प्रकार की हैं, विप्लेश जिसको कि एक्रोनिमेटिक कहा जाता है, कश कशाभिकाओं की जो भित्ति है वो चिकनी होती है और उसमें नाइन प्लस टू ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है। जो दूसरे प्रकार की कशाभिकाएँ हैं जिसे कि टिंसल प्रकार कहा जाता है, वो पेंटोनिमेटिक होती हैं, यानी कि इसमें जो कशाभिकाएँ हैं इनमें छोटे से मतलब बहुत सूक्ष्म रोम पाए जा सकते हैं। तो ये हम बात कर रहे थे कवक की और ब्रीफ में, और हम इसमें अगर रिकैप या हम इसको थोड़ा सा और विस्तृत बताएँ तो कुछ कॉमन मॉडिफिकेशंस जो हाइफी की देखने को मिलते हैं उनको कहते हैं prosenchyma, pseudoparenchyma, rhizomorph, sclerotia, then appressorium, then haustoria, hyphal traps और स्ट्रोमेटा। इनके बारे में हम विस्तृत जानकारी आपको अगले लेक्चर में देंगे। आज बस आप इतना ही ध्यान रखिए कि जो आ, कवक हैं वो हेट्रोट्रॉफिक हैं, वो अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते, अपना विभिन्न प्रकार के उनके मोड हैं भोजन ग्रहण करने के, जिसमें कि पैरासाइट्स जो कि परजीवी, उदाहरण इसके रस्ट, स्मट्स, इनके बारे में हम आपको बताएंगे। इनमें भी ऑब्लिगेट पैरासाइट्स होते हैं। फिर सेप्रोफाइट्स यानी कि मृतोपजीवी जो कि मृत और सड़ते हुए पदार्थों से अपना भोजन ग्रहण करते हैं। फिर सहजीवी प्रकार। तो ये सब टाइप्स जो हैं हम आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताएंगे। रिप्रोडक्शन की हमने जैसे बात की तो तीन प्रकार का रिप्रोडक्शन है, vegetative, asexual and sexual means के द्वारा। तो जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है वो फ्रेगमेंटेशन या विखंडन के द्वारा हो सकता है। एसेक्सुअल स्पोर्स के बहुत सारे आपको उदाहरण बताए कि कौन-कौन से प्रकार के एसेक्सुअल स्पोर्स इनमें देखने को मिल सकते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो कंपैटिबल न्यूक्लियाई हैं वो एक साथ लाए जाते हैं सेक्सुअल प्रोसेसेस के द्वारा, और इसमें अलग-अलग तरह की विधि हैं जिनका विस्तार से डिस्क्रिप्शन पढ़ेंगे, जैसे कि प्लानोगेमेटिक कोप्यूलेशन, इसमें आइसोगैमी, एनाइसोगैमी, ऊगैमी देखने को मिलती है। फिर गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट, ये भी एक प्रकार है। तो that's all from now. Thank you very much. Please subscribe to our channel G C E Raj J D B, G C C C E Raj J D B, G G C Kota.